नवास्कार, तोटी मानोनिय वन्हानमंत्री महाद, पॉको नो अखंबा की आईज़र कानों पड़ा, मौभी नाम प्यापन को मिल दो, माननिय वन्हानमंत्री महाद है, मैं क्रिस्टी सैखिया, केंदर विद्याले आयाईटी गोहाटी की दस्किक अक्षा की चात्रा हूं, औ समस्ता समवास्यों की और से आपको परनाओ, सर, नई पीरी की एक बच्चे के तौर पर, हम अपने पेरेंस और अपने वीच की जनेरेशन गाप को हमेशा कम करना चाहते हैं, प्राइम मिनिस्टर सर, हम ये किस प्रकार कर सकते हैं, रुपया अपने मार्ग दर्शन क्या नाम बताएं बेटा, सर, क्रिष्टी सैंकिया, इतनी बढ़िया हिंदी कैसे बोल देती हो, मिलाच सर, चलिए आपका सवाल तो बहुत अच्छा है, एक विद्यार्थी के रूप में, आपने जो सवाल पूछा है, उसके लिए मैं आपकी बहुत सराना करता हूँ, ये बताता है कि आप उस मुद्दे को लेकर कितने सम्मेदन सिल है, आप न केवल इस विशय को समझ रहे हैं, बलकि दो पीडियों के बीच, जनरेशन गैप कम हो, इसका भी प्रयास कर रहे हैं, लेकिन मुझे पैरेंट से इस विशय पर बात करनी है, एक बात जो पैरेंट को डिसाइट करनी है, क्या वो बुधा पे की ओर जाना चाहते हैं या फिर अपनी उम्र कम करना चाहते हैं, और आप भी बेट आपने मम्मी पपा को जरूरिया सवान पूछा, अगर पैरेंट्स बुधा पे की तरफ जाना चाहते हैं, तो बेशक अप अबले बच्चों के साथ डिस्टन्स बना ले, गैप बढ़ाते रहें, अगर आपको नव जीवन की और आगे बढ़ना है, अपनी उम्र घटानी है, युवाँ बने रहना है, तो आप अपने बच्चों के साथ गैप कम किजिए, क्लोजनेस बढ़ाईए, यह आपके फाइदे वाला है, आप याद करिए, जब आपका बच्चा एक साल की उम्र का था, तो आप उसके साथ कैसे बाते करते थे, तब आप उसे हसाने के लिए कैसी कैसी आवाजे निकालते थे, आप अपने चहरे के भाती-भाती के एक्स्प्रेशन बना कर कैसे उससे बात करते थे, ऐसा करते हुए, क्या कभी आपने सोचा कि कोई देखेगा तो क्या ठहेगा, कभी आपने सोचा कि लोग आपको ऐसा करते हुए देखेंगे, तो ये कहेंगी ये कैसे चहरे बना रहा है, कैसी आवाज निकाल रहा है क्या कभी उस समय आपने ये सोचा कि आपके बच्चे के मन में क्या चल रहा होगा आपको उस समय आनंद आया इसलिए आपने ये किया आपने किसी की परवानी की यानि आप सब कुछ छोड़कर खुद एक बच्चे बन गए बच्चे से खेलने के लिए आप खुद खिलोना बन गए और बच्चे के खिलोनों से भी उतना ही चाओं से खेले आप याद करिए कभी आप गोड़ा बने होंगे कभी बच्चे को पीट पर बिठा कर चले होंगे कभी कंदे पर बिठा कर घर बर घुमे होंगे कभी चार पैर करके चले होंगे बच्चा रोय होगा तो उसे चुप कराने के लिए आप भी जुड़मुट का रोय होंगे तब आपको कोई फर्क नहीं पड़ता था कि देखने वाला क्या कहेगा घर के बाकी लोग क्या कहेंगे समाज क्या कहे गया दोस्त क्या क्या कुछ नहीं सोचा क्या कभी सोचा था आप उसका आनन्द लेते हैं और ऐसा बच्चे के 5-6 साल की उमर तक चलता रहता है जैसे ही बच्चा तोड़ा बड़ा होता है तो एक लेवल पर मेंटेलिटी ऐसी हो जाती है कि मा बाप बच्चे को डॉमिनेट करना चाहते हैं बच्चे को हर चीज सिखाना चाहते हैं अचानक जो दोस्त है वो दोस्त न रहकर बच्चे के इंस्ट्रक्टर बन जाते हैं और कभी कभी फिदू इंस्पेक्टर भी बन जाते है। साथियों बच्चा जब बाहर की दुनिया में पैर रखता है तो बहुत चीज़ बातें अबसर करता है। गर में जो देखा था, उससे कुछ जादा, कुछ अलग, कुछ नाया, वो देखने लगता है, उस समय आपकी ये जागुरुक जिम्मेदारी है, कि उस नए वातावर में आपका बच्चा और अधिक फले फुले, और इसका उत्तम तरीका है, कि आप उसके मन से जुड़े, उसके मन से ही करें, और उसकी हर बात को इमोशनली एटेज हो करके सुने, ऐसे ने फोन कर रहे हैं और वो बोल रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए, बिलकुल उसके साथ जुड़िए, आपको जो पसंद नहीं, अगर व आटिये मत, टोकिये मत, बस सुनते रहे, सुनते समय उसको लगना चाहिए, आप उसको कितना प्यार करते हैं, हाँ, लेकिन जो चीज अच्छी नहीं है, उसको मन में रजिस्टर करके रखे, और ये ग्रोईंग एज के बच्चों के लिए करना बहुत जरूरी होता है, आप जितना हो सके, उसकी बात सुनिये, उसकी बात समझिये, आप इंस्ट्रक्टर बनकर उसे सुबह से शाम तक क्या करना है, ये मत समझाईए, बार बार ये मत पुछिये कि मैंने ये कहा था, क्या क्या किया, बस अपनी आखे खुली रखिये, कान खुले रखिये, उस पर ध्य उसमें सुधार से जुड़ी जो बाते आपने रजिस्ट की हैं जो आपको ठीक नहीं लगा उसे ठीक करने के लिए बहुत विचार करके एक एंवार्मेंट क्रेट करिए ताकि उसे खुदी लगे कि वो कहां गलत कर रहा है जब माबाब बच्चों के साथ हम उम्र बनकर ही जुड़ते हैं तो कोई इश्यू नहीं होता है जैसे बच्चा कोई नया गाना सुन रहा है कोई नया मुजिक सुन कर आनन ले रहा है तो आप भी उसके साथ उस आनन में सामिल होने की कोशिश करिए आप उसको मत करो कि 30 साल पहले हमारे जमाने में तो वो गाना था हम वो बजाएंगे ना यहांसा मत करो वो जो गाना उसको पसंद है आप उससे जुड़ी आनन लीजिए ना यह समझने की कोशिश तो करिए कि आखिर ऐसा क्या है उस गाने में तो आपका बच्चा उसे पसं समय में होता था अब तो जो बनता है वो जरफशोर सरावा होता है होता क्या है कि बच्चा आपकर करके आपको कोई बात बताता है वो बताता है कि आज कुल में हमने यह किया तो कहीं आप अपनी ही कहानी लेकर तो नहीं बैठ जाते हैं कि अरे यह तो ऐसा ही क्या है क्या न उसकी जन्रेशन की बातों में उतनी ही दिश्चत पर दिखाईएगा, आप उसके आनद में शामिल होंगे, तो आप देखिएगा जन्रेशन गैप कैसे खत्प हो जाती है, और शाहिद जो बात आप कहना चाह रहे हैं, वो उसके समझ में भी आजाए, और इसलिए जन्रेशन गैप को कम करने के लिए बच्चों और बड़ों को एक दूसरे को समझना होगा, खूले मन से गपसब करनी होगी, खुलकर बाते करनी होगी, समझना होगा, सुनना होगा, और फिर आपको बदलने की तैयारी भी रखनी होगी, चलिए, असाम से इतना बड़िया सवाल मुझे मिला जरा मैं लंबा ही जवाब दे गया, लेकिन मुझे अच्छा लगा, बहुत बहुत धन्यवाद बेटा, भी अच्छा है,